नमस्कार प्यारे बच्चों, सभी का स्वागत है BSC PRO CLASSES में। और प्यारे बच्चों, कल आपकी एग्ज़ाम है बीएससी पार्ट थर्ड मैथमेटिक्स वाले बच्चों की। तो ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए होने वाला है जिन्होंने बहुत कुछ पढ़ लिया है और कईयों ने बहुत कुछ नहीं पढ़ा है, मतलब बिल्कुल भी नहीं पढ़ा। तो अब क्या करें, कोई उपाय है लास्ट एंड फाइनल? तो इस वीडियो में वही बताएँगे, कोई क्वेश्चंस वगैरह नहीं बताएँगे। और जिन बच्चों ने अभी तक अपना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया उसको ज्वाइन कर लो, और उस पर मैंने algebra के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल रखे हैं। अगर कोई आइडिया लेना हो उन सभी क्वेश्चंस को तो कम से कम कर जाना भाई, क्योंकि अगर वहीं से क्वेश्चन आ गए और आप Paper नहीं करके आए ना तो बहुत दुख होगा आपको। अब बात करते हैं आज की इस video का टारगेट क्या है। सुनो, कल आप Paper देने जाओगे मॉर्निंग में, तो शायद मुझे पता है कि जब 80 से 90% बच्चे जो है ना Paper को पढ़ते ही समझ नहीं पाएँगे कि Paper में क्या है क्या नहीं है। लेकिन करना क्या है सुनना, उस, उस टाइम पे जैसे Paper पढ़ो ना, एक दो तीन जो भी आप तैयार करके गए हो उसमें जो बेस्ट आती है आपको, जैसे तीसरी या दूसरी आती है, उसका जो भी सवाल सिंपल है ना उसको करो पहले आप। अगर वो कर लिया आपने उसके बाद में ही फिर आप सेकंड पे पहुंचो, क्योंकि जब एक सवाल करोगे ना तो उसमें क्या है कि फ्लुएंसी बन जाएगी, फिर आपका माइंड खुल जाएगा। फिर उसके बाद सेकंड सवाल हो गया, थर्ड हो गया, फोर्थ हो गया, इस तरीके से आपको सवालों को करना है। एक बात। दूसरी बात यह है कि सर बच्चे कह रहे हैं सर हमने पढ़ तो बहुत लिया लेकिन हमें कन्फ्यूजन हो रहा है कि हम मतलब हमें कुछ याद नहीं आ रहा, हमने कुछ पढ़ा है जो। हालाँकि इसका कोई इलाज नहीं है, वो तो आपको क्वेश्चन दिखेगा सामने, टारगेट दिखते ही आपका ऑटोमेटिक माइंड में क्वेश्चन आ जाएगा। बात करते हैं सर हमने तो कुछ नहीं पढ़ा, अब क्या है, कोई उपाय है? लास्ट पाँच दस घंटे में हमारे पास बचे हुए हैं, क्या इनमें कुछ कर सकते हैं? सुनना देखो, सीधी सी बात है, algebra एक ऐसा Paper है जिसमें आप नंबर बहुत ज़्यादा नहीं ला सकते और फेल भी नहीं हो सकते। कारण क्या है, एक थ्योरेटिकल Paper है। इस थ्योरेटिकल Paper में आपको लैंग्वेज का बहुत विशेष तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा कि लैंग्वेज आपको सही लिखनी है प्रॉपर, माना लेट करके जो भी लिखना होता है सब कुछ लिखना पड़ेगा आपको, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अब देखो आपके पास टाइम इतना बचा है कि आप एक काम कर सकते हो कि जो आपकी यूनिट नंबर फर्स्ट ग्रुप है, सेकंड अपने पास होमोमॉर्फिज्म है, नॉर्मल सब ग्रुप है, थर्ड मेरे पास में फील्ड वाली है, फोर्थ मेरे पास वेक्टर स्पेस और दोनों मिक्स में है वो, तो दोनों वो यूनिट अलग कर दो और तीन ये, इन सभी का बेसिक आप दो से तीन घंटे में बैठ के तैयार कर सकते हो। और बेसिक का मतलब बताऊँ क्या होता है, एक दो क्वेश्चन ऐसे जो उस यूनिट में बार बार रिपीट हो रहे हैं, बार बार वही आ रहे हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है, हम उसका बेसिक भी लिख के आएँगे ना तो वहाँ पर आपको नंबर मिलेंगे। क्यों? क्योंकि थ्योरेटिकल Paper है और थ्योरेटिकल Paper में आपने कुछ गलत नहीं लिखा, हालाँकि एग्जैक्ट आंसर तो नहीं लिखा आपने, लेकिन फिर भी कुछ गलत नहीं लिखा आपने, और गलत नहीं लिखोगे ना तो नंबर मिलेंगे। तो इस तरीके से चालीस में से चालीस नंबर का अटैम्प्ट करके आना पड़ेगा। अब चाहे आपने गलत लिखा है या सही लिखा है, काटा फांसी मत करना, पास होने के चांस हैं। और यही लास्ट टाइम पे उपाय हो सकता है, बाकी और इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। बाकी जो भी बच्चे हैं बढ़िया कॉन्फिडेंस के साथ Paper दे के आएँगे, जैसा आएगा मस्त आएगा।
ठीक है भाई, जैसा भी पेपर होगा, हार्ड आएगा, सिंपल आएगा, सभी के लिए सेम आएगा। तो जो अपनी तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने पहले कर रखी है, यार जितनी मेहनत करोगे उतना आपको रिजल्ट मिलेगा, सीधी सी बात है। लेकिन इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना, पेपर को देख के डरना नहीं है, कॉन्फिडेंस से पेपर दे के आना है। जो भी लिखो काटा फांसी मत करना, अगर गलत भी कर दिया है तो उसको काटा फांसी करके ऐसे बिगाड़ मत देना काम, जितना करा है उसको थोड़ा सा काट दो, आगे बढ़ जाओ। ये छोटी छोटी बातें हैं जो शायद आपको पास करवा सकती हैं, और ये मेरा दायित्व था कि ये वीडियो बना के मैं आपको कुछ बता दूँ थोड़ा सा। बाकी आपको लग रहा है कहाँ वीडियो बना रहा हूँ मैं, कैसा बना रहा हूँ, आपको दिख रहा है तो साफ साफ स्टूडियो में तो हम है नहीं वैसे भी। तो वीडियो में इतना ही, किसी को डाउट है वगैरह कुछ कॉल करके पूछ सकते हो। बाकी ये पढ़ो आराम से, कॉल करने की आवश्यकता नहीं है। बाकी जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।